डियर फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग थंबनेल में देख पा रहे हैं, हम आज के वीडियो में इसी की चर्चा करने वाले हैं। आप लोगों को आज से पहले भी एक नोटिफिकेशन आया था, लेकिन कोविड और लॉकडाउन के वजह से सरकार ने इसे उस समय स्थगित कर दिया था, पर अब फाइनली सरकार ने इसका नोटिफिकेशन फिर से किया है ताकि आप लोगों का सेशन ज़्यादा लेट न हो। और फिर DCECE को आदेश दिया गया कि इसका समय पर सही से एडमिशन लेकर सेशन स्टार्ट किया जाए, ताकि बच्चे ऑलरेडी बहुत लेट हो चुके हैं। तो फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये जो नोटिस है ये कल के डेट में आया है और इसे आप लोग अच्छी तरह से समझने का प्रयास करेंगे और इसे हम आगे वीडियो में अच्छी तरह से डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पर फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं कि DCECE PM PMM जो है आप लोग का seat allotment date आ चुका है और इसका एडमिशन कब से शुरू होगा इसकी बातें हम आगे वीडियो में करेंगे। तो जो भी कैंडिडेट इंटरमीडिएट पास आउट हैं एवं जो मेट्रिकुलेशन पास आउट करके इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई किए होंगे तो उनके लिए ये seat allotment date आ गया है। और जैसे ही आप लोग सीट अलॉटमेंट कर लेते हैं तो उसके बाद आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन हो जाएगा और उसके बाद आपका एडमिशन शुरू हो जाएगा और उसके बाद जल्द ही आप लोग का क्लास स्टार्ट हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप जैसे ही इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कीजिएगा तो आप सीधे इस साइट पर पहुंच जाइएगा। इसके बाद फ्रेंड्स, इस पेज पर आप लोग देख पा रहे होंगे DCECE करके एक पॉइंट है और इस पर आप लोग को क्लिक करना होगा। तो जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने नेक्स्ट पेज ओपन हो जाएंगे और ये पेज कुछ इस तरह से फ्रेंड्स आप लोग के सामने दिखेंगे। और इसमें सबसे ऊपर वाले जो यहाँ पर नोटिफिकेशन आया हुआ है उस पर हम क्लिक करेंगे। तो जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आप लोग से रिलेटेड जो भी नोटिफिकेशन आया है तो उसको आप आसानी से यहाँ से डाउनलोड करके देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, इस पर आप जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह से नोटिफिकेशन आएगा। और फ्रेंड्स, आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हैं कि ये नोटिस कुछ इस तरह से है। और फ्रेंड्स, इस नोटिस में क्या क्या है हम एक एक करके डिस्कस करेंगे और आप लोग भी इसे अच्छी तरह से समझने का प्रयास करेंगे। और जिस डेट में भी आप लोग का जो भी अलॉटमेंट होगा उस डेट को आप वहाँ जा कर के आप रिपोर्टिंग करेंगे। तो चलिए देखते हैं कि इस नोटिस में क्या है। फ्रेंड्स, यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा DCC 2021। तो यहाँ पर सरकारी निजी क्षेत्र के पैरामेडिकल इंटरमीडिएट स्तरीय PM, paramedical माध्यमिक स्तरीय PMM पाठ्यक्रम समूहों में प्रवेश हेतु ऑनलाइन काउंसलिंग से संबंधित आवश्यक सूचना।
तो यहाँ पर देख लेते हैं नोटिस में क्या है। विज्ञापन संख्या है BCECE DCECE 2021/16 दिनांक 5/1/2022 के क्रम में डिप्लोमा सर्टिफिकेट प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा 2021 PM PMM के आधार पर बिहार सरकार के विभिन्न पैरामेडिकल PM intermediate स्तरीय तथा पैरामेडिकल PMM माध्यमिक स्तरीय पाठ्यक्रमों की सीटों पर ऑनलाइन काउंसलिंग हेतु DCECE PM PMM 2021 में सम्मिलित सभी पात्रता प्राप्त अभ्यर्थियों संबंधित अभिभावकों संस्थानों को सूचित किया जाता है कि DCECE PM PMM 2021 के आधार पर प्रथम एवं द्वितीय चक्र सीट आवंटन नामांकन की पूर्व निर्धारित तिथि एवं कार्यक्रम निम्नवत पूर्व निर्धारित किया जाता है। तो फ्रेंड्स यहाँ फर्स्ट में है first round provisional seat allotment result publication date, यानी कि फ्रेंड्स आप लोगों को first round provisional seat allotment का जो इससे पहले जो डेट दिया हुआ था वो 5/1/2022 दिया गया था, लेकिन जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कोविड के वजह से और इधर लॉकडाउन के वजह से सरकार ने आदेश दिया कि इसको तत्काल स्थगित कर दिया जाए और उसे बाद में फिर ले लिया जाएगा। तो सरकार ने फिर आदेश दिया इस बोर्ड को और तब जा कर के बोर्ड ने फिर से आप लोगों के लिए एक डेट को सुनिश्चित किया और वो आप लोग के सामने है। तो फर्स्ट राउंड प्रोविजनल सीट के लिए आपका फिर से डेट 7 फरवरी को दिया गया है। तो इस डेट में आकर के आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि आप लोग का जो सीट अलॉटमेंट है वो कब और कहाँ पर होगा। और उसके बाद फ्रेंड्स सेकंड में है downloading of allotment order and choice upgradation first round, यानी जब उस डेट को आप लोग यहाँ पर अलॉटमेंट डाउनलोडिंग करेंगे, यानी अलॉटमेंट ऑर्डर को जब भी आप डाउनलोड करेंगे तो आपको वहाँ से पता चल जाएगा कि कहाँ पर जा कर के आपको रिपोर्टिंग करना है। और उसके बाद थर्ड में है documents verification and admission first round. और तब जा कर के फ्रेंड्स आप लोग जैसे ही इसको डाउनलोड कीजिएगा तो फिर वहाँ पर आपको उस वक्त पता चल जाएगा उस डाउनलोड पेज में कि आपको किस इंस्टीट्यूट में जा कर के अपना डॉक्यूमेंट्स को वेरीफाई करवाना है। तो यहाँ पर आप लोग उसका भी डेट देख लेंगे, 8 फरवरी से लेकर के 12 फरवरी 2022 तक डेट को निर्धारित किया गया है। उसके बाद फ्रेंड्स जैसे ही आप लोगों का first round provisional seat allotment हो जाएगा तो जस्ट उसके बाद second round provisional seat allotment का भी पब्लिकेशन डेट दे दिया गया है, जो कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं 25 फरवरी 2022 है।
उसी तरह से downloading of allotment order second round, तो सेकेंड राउंड का जो भी अलॉटमेंट ऑर्डर डाउनलोड होगा वो आपका 25 फरवरी से 1 मार्च के बीच में होगा। तो इसे आप लोग स्पष्ट रूप से देख रहे हैं और इसे आप लोग ध्यान रखेंगे। और फिर सेकेंड राउंड का जो आपका डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन होगा एडमिशन के लिए, वो आपका 26 फरवरी से लेकर के 1 मार्च के बीच में होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि जो candidate first round provisional seat allotment में आप अपना सीट अलॉट कर लेंगे, तब आप सेकेंड राउंड में नहीं कर सकते हैं। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं, पात्रता प्राप्त अभ्यर्थी पुनर्निर्धारित तिथि तक अपने प्रोविजनल अलॉटमेंट ऑर्डर पर छपे रिपोर्टिंग नोडल सेंटर पर उपस्थित होकर अपना डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन प्रक्रिया को पूरा करेंगे। यानी कि फ्रेंड्स जब आप डाउनलोड कीजिएगा अलॉटमेंट ऑर्डर तो आपको उस पर क्लियर पता चल जाएगा कि आपको कहाँ पर जा कर के, यानी किस कॉलेज में जा कर के आपको वेरिफिकेशन करवाना है और कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स को वेरिफिकेशन करवाना है। तो अगर आप 10th pass out होंगे तो उसमें आपका एडमिट कार्ड होगा, मार्कशीट होगा, ओरिजिनल सर्टिफिकेट होगा मैट्रिक का वो होगा, और जाति, आवासीय और आय, तो जो भी होगा आप लोग को ले जाना है। तो डियर फ्रेंड्स, आज का वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा है तो आप ज़रूर से ज़रूर लाइक करें और अपने दोस्तों के बीच में शेयर ज़रूर से ज़रूर करें, ताकि जिन्हें मालूम नहीं है उन्हें जल्द से जल्द पता चल जाए, इसलिए कि डेट बहुत कम है। और जिन्होंने इस चैनल पर पहली बार आए हैं वो ज़रूर से ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आने वाले इससे रिलेटेड कोई भी इम्पोर्टेंट नोटिफिकेशन या अपडेट आपको सही समय पर मिल सके। तो फ्रेंड्स, हम उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आप लोग को ज़रूर से ज़रूर पसंद आएगा। अगर फिर भी कोई क्वेरी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करना ना भूलें, और जैसे ही इसे रिलेटेड कोई भी नोटिफिकेशन या अपडेट आती है तो आप लोगों के बीच इस चैनल के माध्यम से ज़रूर से ज़रूर पहुंच जाएगी। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।